है ना, वो होने वाली है मूली से। जी हाँ। Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होगे, बहुत अच्छे से अपना ध्यान रख रहे होगे, हेल्दी खाना खा रहे होगे, एक्सरसाइज कर रहे होगे और बहुत सारी होम रेमेडीज़ भी कर रहे होगे। तो चलिए आज बात करते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो कि है MELASMA. जी हाँ, pigmentation. ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम हो गई है आजकल और बहुत सारे लोगों में ये देखने को मिलती है, जिसको रिवर्स करना बहुत मुश्किल होता है। और इसी से रिलेटेड आज का हमारा वीडियो रहेगा, क्योंकि पीछे जब मैंने एक वीडियो डाला था pigmentation क्रीम का, नुस्खे बाय पारस, तो मुझे इतने सारे कमेंट्स उसमें आए थे कि जिनको बहुत टाइम से ये प्रॉब्लम चल रहा है या जिनको मेरा क्रीम लगाया और असर नहीं हुआ है, हमने एक मंथ यूज़ कर लिया या हमने दो मंथ यूज़ कर लिया, हमको क्रीम का कोई असर नहीं हुआ। तब मुझे वो कमेंट्स पढ़ के लगा था कि नहीं यार, इस प्रॉब्लम का एक और अच्छा सोल्यूशन लेकर आना पड़ेगा जो कि मैं आपको बता सकूं। तो चलिए आज जल्दी से ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, ज़रूर देखिएगा अगर आपको pigmentation या melasma की प्रॉब्लम है तो। और अगर चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, शेयर कर देना और भी लोगों के साथ जिनको ये प्रॉब्लम हो, ताकि वो भी इसका बेनिफिट करते हैं आज का वीडियो।
जल्दी से स्टार्ट ले
सबसे पहले तो मैंने ना आज बहुत सारा तेल लगा रखा है, क्योंकि अभी मैंने थोड़े दिन पहले ही वो हीना वगैरह लगाया था, तो बहुत तेल लगा रखा है। अच्छा जी हाँ, तो देखो, मैंने जब भी आपको मैं वीडियो बनाती हूँ, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हो और शुरू से मेरे वीडियो देखते आ रहे हो तो आप लोगों को पता होगा मैंने बार बार ये चीज़ बोली है, आफ्टर थर्टी अगर आपका स्किन का कोई प्रॉब्लम है तो उसको रिवर्स करने में, उसको हटाने में टाइम चाहिए होगा। अगर आपने पहले कभी केयर नहीं किया, अब आप आफ्टर थर्टी हो चुके हैं और अब आपको लग रहा है आपकी स्किन में प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई हैं या आपकी स्किन में कुछ चेंजेस आ गए हैं, तो उनको वापस से सही करने में टाइम लगता है। तो ऐसे ही मैंने इसीलिए बोलती हूँ, आई एम सॉरी बट कुछ मैंने देखे हैं जो सिर्फ बोलते हैं आप ये चीज़ लगा लो, पैक लगा लो और ठीक हो जाएगा। बट पर्सनली मैं ये मानती हूँ कि ऐसा नहीं होता है। जब कोई एक स्किन में प्रॉब्लम आ जाती है ना, सिर्फ एक पैक लगाने से वो प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होती। मैंने आपको बार बार बोला है, आपको होम रेमेडीज़ भी करनी पड़ेंगी, आपको डाइट पे भी अपने कंट्रोल करना पड़ता है, आपको थोड़ा बहुत एक्सरसाइज ज़रूर करना चाहिए और हाँ, साथ साथ में आपको जो उस प्रॉब्लम से रिलेटेड क्रीम होती है वो क्रीम को अप्लाई करना चाहिए। जब आप ये सब चीज़ें करेंगे ना, तब आप देखना आपके जो रिजल्ट्स होते हैं ना वो आपको बहुत जल्दी मिलते हैं। इसलिए मैं बार बार बोलती हूँ, आप लोग एक क्रीम खरीद के आते हैं बाज़ार से और उसको लगा के आप सोचते हैं कि अब ये हमारा जादू कर देगी स्किन पे, तो स्किन पे कोई क्रीम जादू नहीं करती है।
आपको ये सब चीज़ें करनी पड़ती हैं। जब आप अपनी होम रेमेडीज़ भी करोगे, साथ में क्रीम भी लगाओगे, खाना आप अच्छा खाओगे। देखो, हम बोलें कि हम तो सिर्फ क्रीम ले आए हैं, क्रीम लगाते रहें, अब हमारी स्किन पे जादू हो जाएगा और आप अटरम पटरम खाते जा रहे हो, कोई एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो, कोई home remedy नहीं कर रहे हो, तो क्रीम जादू नहीं करेगी। आप इस बात को समझिए। तो आज मैं इसीलिए melasma के लिए एक ऐसा home remedy लेकर आई हूँ, आप उसको भी करना स्टार्ट करिए। और देखिए, मैं फिर से बोल रही हूँ, जादू नहीं होता है। मेरी आज स्किन ऐसी है क्यों? क्योंकि मैं बहुत टाइम से करती आ रही हूँ। आज जाके अब मेरी स्किन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, अब मेरी स्किन, बट मैं बोलूँ आज से मैंने शुरू किया और हफ्ते बाद, दस दिन बाद तो जादू हो जाए तो वो नहीं होगा डियर। आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा इन सब चीज़ों पे। तो चलिए बिना देर करे आज जल्दी से स्टार्ट करते हैं। और आज की रेमेडी इतनी ईजी है ना, मतलब आप ये रेमेडी रूटीन में लाओ और धीरे धीरे देखना आपकी स्किन पे फिर चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं।
अपने को
देखो टाइम लगेगा, तो चलो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। और आज की जो रेमेडी है ना, वो होने वाली है मूली से। जी हाँ, आज जो हम अपनी anti pigmentation जो melasma के लिए क्रीम बनाएंगे ना, वो मूली से बनेगी। तो इसके लिए जल्दी से हमें अपनी किचन में चलना पड़ेगा और किचन में जाके बनाना पड़ेगा।
तो दोस्तों, आपको इस रेमेडी के लिए लेना होगा मूली। अब डिपेंडिंग कि आपने कितना बनाना है, मैंने यहाँ पे एक मूली लिया है, उसको टुकड़े करके हम अपने ग्राइंडर में अच्छे से चला लेंगे। अब देखिए ये ग्राइंडर में चला लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको स्क्वीज़ आउट करेंगे और इसमें से पानी निकालेंगे मूली का सारा। हमें चाहिए होगा इस रेमेडी के लिए एक कप मूली का पानी। डिपेंडिंग देखिए मैं रोज़ बनाने चाहती हूँ तो मैं थोड़ा लूँगी, बट मैं एक हफ्ते का अगर बनाना चाहती हूँ तो मुझे एक कप पानी चाहिए होगा। अब हमें इसके साथ साथ चाहिए होगा दो चीज़ें, एक कॉर्नफ्लोर और एक मिल्क पाउडर। जौन सा भी मिल्क पाउडर आपके पास हो आप वो ले सकते हैं। एक चम्मच हमें कॉर्नफ्लोर चाहिए और एक चम्मच हमें मिल्क पाउडर चाहिए। अब हम क्या करेंगे, ये दोनों चीज़ें एक एक चम्मच हम अपने एक कप मूली के रस में मिला लेंगे और उसको अच्छे से फेंटेंगे। हमें देखना होगा कि जब हम उसको मिलाएं उसमें लम्प्स नहीं बनने चाहिए बिल्कुल भी।
अगर लम्प्स बन जाएंगे ना तो फिर आपको ये बनाने में मुश्किल होगी। तो आराम से देखिए स्पून से, नहीं तो जो विस्क करने के लिए आता है उससे आप अच्छे से मिलाएंगे। अब हमें क्या करना होगा, हमें इस मिक्सचर को ट्रांसफ़र करना होगा एक पैन में और उसको करना होगा गरम। हमको हमें उसको हल्का सा गरम करना है। कब तक? जब तक कि वो क्रीम जैसी कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाता है। बस उसके बाद हम उसको वहाँ से उतार देंगे। अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और देखिए आपकी ये क्रीम बनके अब तैयार हो गई है। अब
अब बस आप इस क्रीम को जो भी आपका इफ़ेक्टेड एरिया है उस एरिया पे लगाएंगे और ये क्रीम बिल्कुल जैसे क्रीम एब्जॉर्ब होती है ना, उस तरह से आपकी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाएगी। ये कोई पैक नहीं है, ये बल्कि एक क्रीम की तरह आपके पूरे चेहरे के अंदर चली जाएगी। आप देख सकते हैं बिल्कुल अंदर चली गई है, मैंने अभी आपके सामने लगाया है। तो बस आपने जहाँ जहाँ इफेक्टेड एरिया है वहाँ वहाँ आपने इस क्रीम को लगाना है और हल्का सा मसाज करोगे तो क्रीम बिल्कुल अंदर चली जाएगी। खासकर आपके जो मुंह के आसपास की जगह होती है ना, होठों के आसपास, वो ज़्यादा काली हो जाती है। तो बस इसको अच्छे से लगा लीजिए और इसको कम से कम 30 मिनट रखिए और उसके बाद चेहरा चाहे तो धो लीजिए। और आप देख सकते हैं अब ये क्रीम बिल्कुल अंदर चेहरे के एब्जॉर्ब हो गई है। तो ये क्रीम बनाना जितना आसान है ना, उससे भी आसान है लगाना। और आप इसके रिजल्ट्स देखेंगे ना तो आपके हैरान हो जाएंगे कि एक मूली जैसी चीज़ से भी आपकी इतनी बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। और हाँ, अगर आपके चेहरे पे कोई ऐसी जगह है जहाँ पे बहुत ज़्यादा ये प्रॉब्लम है, टारगेट एरिया है, तो आप क्या कर सकते हैं, वहाँ पे इसका पैच बना के छोड़ दीजिए रात भर और उसको रात भर लगा रहने दीजिए। और सुबह आप क्या कर सकते हैं, मॉर्निंग में उसको धो दीजिएगा। तो इससे क्या होगा, रात भर वो क्रीम जो है अपना असर करती रहेगी उस जगह पे। तो आपने देखा कितना आसान है इस चीज़ के लिए करना, बनाना भी कितना आसान है। तो I hope आप लोग ये क्रीम अब ज़रूर बनाएंगे, एक बार ट्राई करेंगे और इसका यूज़ करेंगे।
धीरे जब आप करोगे ना, बाय गॉड ग्रेस आपका धीरे धीरे स्किन में फ़र्क आने लग जाएगा, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। आप बोलो आज कल, ये वो वाली रेमेडी नहीं है। देखिए pigmentation है, pigmentation को जाने में टाइम लगता है, मैजिक नहीं होगा। ग्लो आ जाता है बट pigmentation को रिमूव करने में टाइम लगेगा। तो आप इसको डेली करिए या हफ्ते में 3 बार करना स्टार्ट करिए, ऐसे करते जाइए तो धीरे धीरे आपका क्या होगा, जो ये आपका जितना भी कालापन हो गया है ना, दाग आ गए हैं, pigmentation हो गया है, ये धीरे धीरे कम होने लग जाएगा। तो इसलिए इस क्रीम को आप बना के रख लीजिए, चाहे तो डेली का बनाइए, चाहे तो आप हफ्ते भर का आप बना के रख दीजिए। और बस रात को सोने से पहले स्पेशली इफेक्टेड जो एरिया आपके हैं वहाँ पे आप लगा सकते हैं। बाकी इससे कोई एलर्जी किसी को नहीं होगी, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि शायद आपको मूली का पानी आ, सूट ना करे तो आप हल्का सा पैच टेस्ट कर लीजिए, थोड़ा सा कान के पीछे लगा के देख लीजिए। अगर आपको नहीं कोई प्रॉब्लम होती है तो आप इस रेमेडी को कंटिन्यू करिए और फिर देखिएगा आप अपनी क्रीम भी लगाइए, इस रेमेडी को भी करिए, तो धीरे धीरे। और आप जिनके pigmentation बहुत ज़्यादा है ना, उनको हरी सब्जियां बहुत खानी चाहिए, हरी सब्जियां खाया करो। उससे क्या होता है, देखो जब हमारे को कोई प्रॉब्लम होती है, हमें उसके लिए जैसे कोई बीमारी होती है तो दवाइयाँ लेते हैं ना हम, तो ये भी समझ लो एक तरह की हमारी बीमारी है।
ये हमारे को इस पर वर्क करना पड़ेगा तभी ये जाएगी। ये कोई पिंपल नहीं है कि तीन दिन में या चार दिन में चला जाएगा। ये आपकी स्किन के अंदर एक प्रॉब्लम आई है, उसको अंदर से हमें क्योर करना है। तो इसलिए ये क्रीम बना के लगाइए, home remedy करिए। साथ साथ में अगर आपने वो anti pigmentation कोई क्रीम ले रखा है उसको भी लगाते रहिए और फिर देखिएगा आपको रिजल्ट्स कितनी जल्दी मिलेंगे, ठीक है। और साथ में थोड़ा बहुत एक्सरसाइज वगैरह भी करा करिए। मैं सोच रही हूँ जल्दी से मैं जो मैं एज अ हाउस वाइफ, मुझे पता है हम लोगों के पास टाइम नहीं होता, बोलना बहुत आसान है बट हमें पता है ना हमें कितने काम करने होते हैं, हमारे पास एक्सरसाइज का टाइम कैसे आएगा। तो मैं आप लोगों के लिए एक क्या इजीली आप घर के कामों के साथ साथ रहते हुए आप एक्सरसाइज कर सकते हैं उसका एक वीडियो जल्दी लेकर आऊँगी आप लोगों के लिए, ताकि आप वो भी, जैसे मैं अपने लिए थोड़ा सा टाइम निकाल लेती हूँ, आप लोग भी अपने लिए थोड़ा सा टाइम निकाल के भी वो इतनी एक्सरसाइज भी करो ना तो काफ़ी है आपके लिए। वो स्किन के लिए, ग्लो के लिए भी है और ओवरऑल बॉडी के लिए भी होगी, तो वो भी जल्दी लेकर आऊँगी। तब तक अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर देना और साथ-साथ में कमेंट ज़रूर करना। और हाँ, जिन लोगों को ये प्रॉब्लम है अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर कर देना ताकि वो भी इसका बेनिफिट ले सकें। मिलूंगी आपसे किसी नए वीडियो के साथ ताकि हमारी लाइफ गुड से बेस्ट हो सके। तो तब तक अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा। Bye bye.